नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल न्यू एकेडमी में। तो मित्र, आज हम शुरू करेंगे स्थानीय स्वशासन या पंचायती राज व्यवस्था। दोनों एक दोनों एक ही हैं। हम कुछ लोग जो स्थानीय स्वशासन के नाम से जानते हैं या पंचायती राज के नाम से, दोनों का मतलब एक ही होता है। तो दोस्त, संविधान में जितने भी महत्वपूर्ण टॉपिक के थे उनके वीडियो हमने अपलोड कर दिया है, उनको आप लोग देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जा कर के। इसके बाद दो चार वीडियो और आएगा जिससे पूरा जो है मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो होते हैं टॉपिक वो कवर हो जाएंगे। तो आज का जो टॉपिक है स्थानीय स्वशासन, इसमें इससे जो है वीडियो हुआ, लेखपाल हुआ, पीसीएस या यूपी टेट हुआ, इस सब में जो होता है क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ऐसे में इस चैप्टर से जितने भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं उनको हम लोग कभी कवर करेंगे। ये थोड़ा कठिन भी है इसलिए लगता है कि क्योंकि ये जैसे होता नहीं कि ये ग्रामीण स्तर से भी से जुड़ा हुआ है, वहीं यह एक संवैधानिक व्यवस्था से भी जुड़ा हुआ है। ऐसे में हम लोगों को कैसे तालमेल बनाएं और बैठाएं कि संविधान में किए गए इसके जो संबंध में जो प्रावधान हैं उनको जो है उनको भी हम जानें और जो वास्तविक स्तर पर जो काम है उन्हें भी हम समझें। तो तो आज हम लोग शुरू करेंगे, इसी टॉपिक पर डिस्कशन करेंगे और इसके जितने मेजर पॉइंट बनते हैं वहाँ से जो प्रश्न पूछे जाते हैं आज हम लोग उसी पे को समझेंगे और जो है करेंगे। तो चलिए दोस्त शुरू करते हैं पंचायती राज व्यवस्था। इसे जैसे कि हमने बताया कि इसे एक और नाम से जाना जाता है, इसे किस नाम से जाना जाता है, हम लोग किस नाम से जाना जा, जानते हैं, स्थानीय स्वशासन। स्थानीय स्वशासन का मतलब क्या होता है कि स्थानीय स्तर अर्थात जो होता है ग्रामीण स्तर पर जो शासन व्यवस्था स्थापित किया जाता है उसे हम स्थानीय स्वशासन कहते हैं। जैसे कि यहाँ इसके बाद क्या होता है कि लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण। अब लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण आता है, इसमें इसमें जैसे कि शक्तियों का डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का that means मतलब सत्ता का डिस्ट्रीब्यूशन, पावर का डिस्ट्रीब्यूशन। पावर को बांटने के उद्देश्य में ही जो है ग्रामीण जनता तक सत्ता पहुंचे कैसे, वहां पर वहां तक लोकतंत्र का प्रसार कैसे हो, उन्हें भी सत्ता में भागीदारी मिल सके, यही मूल उद्देश्य है इसका लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का मतलब। जैसे ग्रामीण क्षेत्र में देख रहे हैं हम, ग्रामीण स्तर पर होता है, एक शहरी स्तर पर होता है। ग्रामीण स्तर पर पंचायत होता है, शहरी स्तर पर नगर निगम होता है। जैसे कि अनुसूची ग्यारह में क्या है, पंचायती राज व्यवस्था यही है, जिसमें क्या कहा गया उनतीस विषय होता है। नगर निगम में क्या है, किस अनुसूची में है, नगर पालिका किस अनुसूची में है, तो बारह अनुसूची में है, ये देख लिए। अब आते हैं हम लोग थोड़ा देखते हैं कि भारत में स्थानीय स्वशासन का विकास कैसे हुआ।
विकास देखते हैं यहाँ कैसे आ, इसको आन आ, कब से यहाँ आया, तो देखते हैं भारत में स्थानीय स्वशासन का विकास कैसे हुआ। तो देख रहे हैं कि चोल साम्राज्य, जैसे चोल साम्राज्य काल में ही स्थानीय स्वशासन एक विशेष आयाम पर थे, आयाम लेकर आया था। धीरे धीरे यह हर काल में कुछ न कुछ अपनी पहचान बनाते गया। लेकिन हालांकि जो है मध्य मध्यकालीन भारत में राजतंत्र मजबूत था, तो उसमें जो होता कि उतना प्रचो नहीं था ये प्रचलित, तो कुछ ना कुछ लेकिन था। तो इसके बाद सेकंड पॉइंट देख रहे हैं सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत जो है गांव में गांव के लिए जमींदार नियुक्त किए गए, वहाँ भी था। थर्ड पॉइंट पर आते हैं अठारह सौ बयासी में, अठारह सौ बयासी में लॉर्ड रिपन, लॉर्ड रिपन ने जो होता है ने स्थानीय स्वशासन संबंधित प्रस्ताव दिया, जिसे स्थानीय स्वशासन संस्थाओं का क्या कहा जाता है, मैग्ना कार्टा कहा जाता है। ठीक है, यह पहला अवसर था जब स्थानीय स्वशासन का निर्वाचित निकाय अस्तित्व में आया। ये हो गया। इसके बाद हम लोग फोर्थ पॉइंट पे आते हैं। क्या लॉर्ड रिपन को क्या कहा जाता है, स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है। दोस्त एक पॉइंट हर एग्जाम में लगभग लगभग पूछा ही जाता है कि स्थानीय स्वशासन का जनक किसे कहा जाता है, तो लॉर्ड रिपन को कहा जाता है। कब इन्होंने शुरू किया था, तो अठारह सौ बयासी में शुरू किया था। ठीक है दोस्त, ये देख लिए हम लोग। इसके बाद आते हैं उन्नीस सौ उन्नीस के। उन्नीस सौ उन्नीस के भारत शासन अधिनियम के तहत जो है प्रांतों में दोहरे शासन की व्यवस्था की गई थी, जिसके द्वारा यह स्थानीय स्वशासन को हस्तांतरित विषय सूची में रखा गया। ठीक है मित्र, ये देख लिए। इसके बाद आते हैं कुछ मत दिए थे लोग स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद आते हैं हम लोग देखते हैं कि कुछ लोग स्थानीय स्वशासन के पक्ष में थे और कुछ लोग जो है विपक्ष में थे। मतलब कुछ लोग मानते थे कि हाँ आना चाहिए इसको, और कुछ लोग कहते थे कि नहीं बेकार है। तो देखते हैं उसके मत में, उसके स्थानीय स्वशासन के पक्ष में कौन था, तो महात्मा गांधी थे। महात्मा गांधी ने स्थानीय स्वशासन के मुख्य प्रतिपादक थे और जो इनके साथ में अन्य लोग थे, जैसे जैसे आप देख रहे हैं दादा भाई नौरोजी थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, लाला लाजपत राय थे, ये सब पक्ष में थे स्थानीय स्वशासन के। विरोधी कौन था, बी आर अम्बेडकर जी थे विरोध में इसके कि स्थानीय स्वशासन जो है सामंती है, पुरुषवादी है, जातिवादी को बढ़ावा देगा, ये सब इसलिए विरोध कर रहे थे। लेकिन इसके बाद जो है तो इस समितियों में कई जैसे कब आती हैं समितियाँ, जब कुछ समितियाँ बनी हैं जिसमें जिनको बताया गया कि पंचायती राज के संबंध में कुछ विशेष सलाह या विशेष परामर्श के देने के लिए समितियों बनाई गई। इन समितियों में कुछ पूछे जो है कई प्रश्न पूछे जाते हैं समितियों से। तो बेसिक में रूप से हम देखेंगे लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण हम लोग देख रहे हैं। तो इसके बाद देखते हैं समितियाँ जो का गठन किया गया, सब समितियों का अपना अपना एक सुझाव दिए, सब समितियों ने अपना अपना एक सुझाव दिया। पहली समिति कौन थी, कौन थी, बलवंत राय मेहता समिति। कब, उन्नीस सौ सत्तावन को।
पहली समिति का गठन किया गया उन्नीस सौ सत्तावन में। उसमें जैसे उन्नीस सौ बावन के सामुदायिक विकास कार्यक्रम के तहत जो होता है उन्नीस सौ उन्नीस सौ तिरपन में राष्ट्रीय विस्तार, विस्तार सेवा कार्यक्रम त्रिस्तरीय पंचायतों के अध्ययन के लिए गठन किया गया था। तो उन्नीस सौ सत्तावन में देख रहे हैं हम लोग, उन्नीस सौ सत्तावन में समिति ने अपनी रिपोर्ट सौंपी। बारह जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन में जो है राष्ट्रीय विकास परिषद ने जो है बलवंत राय मेहता समिति को सिफारिश जो दी दिए थे कि इस तीन स्तर पर होना चाहिए, उसे स्वीकार कर लिया गया। कब किया गया? उन्नीस सौ अट्ठावन में। क्या क्या था इनकी ती, तीन स्तरीय मांग थी, तीन स्तर पर सर मतलब जो है पंचायत का गठन होना चाहिए। पहला क्या था? ग्राम स्तर, दूसरा खंड या ब्लॉक स्तर पर, तीसरा जिला स्तर पर। ठीक है दोस्त, ये देख लीजिए। इसके बाद इसी में देख रहे हैं कि दो अक्टूबर को जो है जब इसका गठन हो गया तो दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर जिले के बगदरी गांव में ये जो होता है शुरू किया किया गया। जो उद्घाटन कौन किया था? जवाहरलाल नेहरू थे। उस समय प्रधानमंत्री कौन था? जवाहरलाल नेहरू ने इसका उद्घाटन उद्घाटन किया था। तत्पश्चात जो है इसी के तुरंत बाद जो है ग्यारह अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को जो है आंध्र प्रदेश में शुरू किया गया। कहाँ से शुरू किया? आंध्र प्रदेश के किस जिले से शुरू किया? तो महमूद नगर। ये पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछता है यहाँ से, आप लोग देख देख लेना। इस थर्ड पॉइंट पे आते हैं, बलवंत राय मेहता को क्या कहा जाता है? पंचायतों का शिल्पकार कहा जाता है, वास्तुकार कहा जाता है। ये सब हो गया। ये हम लोग कुछ बेसिक था जो जो हमें जानना चाहिए। यहाँ से दो तीन क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं विभिन्न एग्जाम में, कहीं ना कहीं देखने को आपको मिलता है। इसके बाद सेकंड समिति पे आते हैं। सेकंड दूसरे नंबर समिति पे आते हैं हम लोग। कौन सी समिति है? अशोक मेहता समिति। पहली समिति के बीस साल बाद जो है इस समिति का गठन किया गया। कौन सी समिति? अशोक मेहता समिति का उन्नीस सौ सतहत्तर को। तो इन्होंने भी जो है अपना वो दिया कि अपना विचार दिया कि दो स्तर पर सरकार होना चाहिए, एक ग्राम स्तर पे, एक जिला स्तर पे। बीच का जो मंडल स्तर वो था, ब्लॉक था, वो नहीं इन, इनमें था, तो दो स्तर पे था। ठीक है, इसके बाद आते हैं जी बी के राव समिति। तीसरी समिति कौन सी? जी बी के राव समिति उन्नीस सौ पचासी। उन्नीस सौ पचासी में इन्होंने कहा कि चार स्तर पर सरकार होना चाहिए। गांधी सरकार, राजीव गांधी की सरकार थी, उन्होंने कहा कि चार स्तर पर सर, सर, जो होता है पंचायतों का गठन होना चाहिए। कौन कौन सा? इसमें एक एक्स्ट्रा याद हो जा कर लीजिए आप कि राज्य परिषद भी, भी होना चाहिए। ठीक है दोस्त, ये, ये हो गया। इसके बाद इसके बाद देख रहे हैं कि चौथे नंबर पे क्या है, लक्ष्मी लक्ष्मी मल सिंघवी। देख रहे हैं एल एम सिंघवी समिति थी।
ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अठारह सौ छियासी में इसका गठन किया गया था, सोलह जून अठारह सौ छियासी में। ठीक है दोस्त, इसमें क्या कहा गया, ये प्रावधान बहुत ही इंपॉर्टेंट है। किस समिति में जो है पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा देने दिया जाने की बात कही गई, तो एल एम सिंघवी, लक्ष्मी मल सिंघवी समिति में कहा गया। ये पहला पॉइंट इंपॉर्टेंट है। दूसरा पॉइंट, त्रिस्तरीय पंचायतों को गठन किया जाने के बाद कहा था। इसके बाद थर्ड पॉइंट पे देखते हैं, राज्य वित्त आयोग का गठन तथा पंचायतों का करारोपण का अधिकार दिया गया। दोस्त ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, चौथे नंबर की, जैसे पहला है और इसी तरीके तीसरे ये चौथे नंबर की जो है समिति भी इम्पोर्टेंट है। इस तरीके देख लिए। इस तरीके से मित्र हम लोगों ने जो जितने भी थे कि बेसिक चीज़ें थी उन लोगों को हम लोगों कवर कर लिया। अब हम देख लोग देखते हैं कि इसका जो है इसे कब जो है कब जो है संवैधानिक दर्जा दिया गया। इसे जो है कब जो है संवैधानिक दर्जा दिया गया, तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे को पंचायती राज्य को जो होता है संवैधानिक दर्जा दिया गया। ठीक है दोस्त, इसमें उसके इस समय तत्कालिक प्रधानमंत्री कौन था? पी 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 वी नरसिंह राव थे। और राष्ट्रपति पूछता है कौन थे, तो शंकर दयाल शर्मा थे। के कार्यकाल में ये प्रभाव में लाया प्रभावी हुआ। तो 20 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को राष्ट्रपति ने स्वीकृति दी थी। इसके बाद ये पॉइंट बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को इसे संवैधानिक जो है ये लागू हुआ। ठीक है, कब? 24 अप्रैल को। 24 अप्रैल को एक और पॉइंट याद रखना कि 24 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायत दिवस के रूप में मनाया जाता है। ये दोनों पॉइंट कहीं न कहीं आप पेपर उठाएंगे किसी भी एग्जाम के, तो यहाँ ये पॉइंट आपको देखने को ज़रूर मिलेगा। ठीक है दोस्त, ये शुरू किए। इसके बाद इसी में और जो है तिहत्तरवां संविधान संशोधन में ही लागू किया गया क्या क्या कि भाग जो होता है कि भाग नौ, भाग नौ हुआ, अनुसूची ग्यारह हुई, अनुच्छेद अनुच्छेद जो है दो सौ तैंतालीस से दो सौ तैंतालीस तैंतालीस ओ तक जोड़ा गया। किस संविधान संशोधन द्वारा? तिहत्तरवां संविधान संशोधन द्वारा। कब? उन्नीस सौ तिरानवे से लागू हुआ। दोस्त अगर वैसे पूछता है तो बानवे में मतलब प्रस्ताव हुआ था, लेकिन लागू कब हुआ था? तो उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ था। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो है आप विकल्प का चयन करेंगे। ठीक है दोस्त, ये आगे त्रिस्तरीय पंच आप देख रहे हैं त्रिस्तरीय पंच पंचायत थी मंजूरी में जो होता है कि, लेकिन ये छूट दिया गया। यहाँ एक पॉइंट याद रखना, लेकिन छूट ये दिया गया जहाँ जिस राज्य की जनसंख्या जो होता है बीस लाख से कम हो, वैसे राज्यों में दो स्तर का संग, आ, सरकार का गठन आ, कर सकती है। जैसे कि दो स्तर पे कौन कौन, एक ग्राम स्तर पर, एक जिला स्तर पर, बी, बीच वाला नहीं रहेगा, मंडल स्तर वाला।
ठीक है दोस्त, ये देख लीजिए। इसके बाद देखते हैं सीटों सीटों का आरक्षण देखते हैं। सीटों से संबंधित जो आरक्षण है इसको देखते हैं हम लोग। इसमें कहा गया कि महिलाओं के लिए एक बटे तीन कम से कम जो होता है सीटों का आरक्षण होना चाहिए मिनिमम। मैक्सिमम के लिए कोई लिमिट नहीं है। या राज्य सरकार बढ़ावा चाहती है तो बढ़ा सकती है। अगर राज्य सरकार बढ़ाना चाहती है तो बढ़ा सकती है। जैसे में बिहार ने जो है पचास परसेंट कर दिया है, मतलब एक बटे दो कर दिया है। उस बिहार को देखते हुए हिमाचल प्रदेश ने कर दिया। हिमाचल प्रदेश के देखते हुए कि ये भारत के जो है विभिन्न राज्यों में लागू हो गया, जैसे कि मध्य प्रदेश हुआ, तो इन सब में महिला आरक्षण को बढ़ावा दिया इन इन सब राज्यों ने। तो वहीं बात आती है एस टी एस सी के लिए। एस टी एस सी के लिए आरक्षण, एस टी एस सी का आरक्षण तय किया गया कि जनसंख्या के आधार पर होगा, लेकिन मिनिमम जो है एक बटे तीन रहेगा, मैक्सिमम कोई लिमिट नहीं है। और जो कहा गया एक सौ चारवां संविधान संशोधन कर, कर करके दो हज़ार उन्नीस में कहा गया दो हज़ार तीस तक जो है सीट जो है इनकी सीट फिक्स रहेगी, दो हज़ार तीस तक जो है सीट इनकी फिक्स रहेगी दोस्त, यहाँ ये याद रखना। ठीक है। इसके बाद चुनाव कैसे होता है इनका, पंचायतों का चुनाव कैसे होता है, एक पॉइंट यहाँ से आप देखेंगे चुनाव कैसे होता है, तो जिस राज्य निर्वाचन आयोग करता है चुनाव। कार्यकाल कितने वर्ष का होता है, पाँच वर्ष का होता है। विघ्नन विघ्नन की स्थिति में छः माह में चुनाव हो कराया जा कराया जाना चाहिए। न्यूनतम उम्र कितनी होनी चाहिए, इक्कीस वर्ष होनी चाहिए दोस्त। यहाँ याद रखना, कुछ मित्र तो जैसे लोकसभा का होता है कि न्यूनतम उम्र कितनी होती है, पच्चीस वर्ष, तो उसको ना लगाना। और राज्यसभा का क्या होता है, तीस वर्ष होता है, लेकिन उसको ना देखना, यहाँ देखना कि इसका ये क्या है, ग्राम का है, ग्राम पंचायत का है, तो यहाँ इक्कीस वर्ष हो जाएगा। ठीक है। प्रत्येक पाँच वर्ष में राज्य वित्त आयोग का गठन किया जाता है। क्यों किया जाता है, क्योंकि पंचायतों का जो फंडिंग होता है, वित्त से संबंधित जो पैसा आता है, तो ये इसलिए गठन कौन करता है, गठन किया जाता है, गठन कौन करता है, तो राज्यपाल जी करते हैं। अब आते हैं पंचायतों की संरचना देख लेते हैं, किस तरीके से पंचायत की संरचना है, क्या उनके हेड को क्या कहा जाता है, मुखिया कौन होते हैं, उनको क्या कहा जाता है, कि नामों से जाना जाता है, ये सब पॉइंट हम लोग देखेंगे। तो आप लोग जानते हैं कि हमारे भारत में जो है त्रिस्तरीय पंचायत जो अप्लाई है, तीन स्तर पर है यहाँ। पहला स्तर जानते हैं ग्राम स्तर हो गया, दूसरा ब्लॉक हो गया, तीसरा जो है जिला स्तर हो गया। ग्राम स्तर के की संरचना, ग्राम कैसे संरचना कैसे है, ग्राम पंचायत है, ब्लॉक पे क्षेत्र पंचायत कहते हैं और जिला पे जिला पंचायत कहते हैं। उसके अधिकारी, उसके हेड को या प्रमुख को क्या कहा जाता है, ग्राम पंचायत के कहा है प्रधान कहा जाता है, मुखिया या सरपंच हुआ। और ब्लॉक पे क्या है प्रमुख कहते हैं, कहते नहीं ब्लॉक प्रमुख। हाँ, और जिला स्तर पे क्या प्रमुख को क्या कहा जाता है, अध्यक्ष कहा जाता है या चेयरमैन कहा जाता है।
ये देख लिए। और इसके बाद निर्वाचन कैसे होता है, पंचायतों के निर्वाचन कैसे होता है प्रधान का, तो प्रधान का प्रत्यक्ष होता है। जिस तरीके से राज्य के विधानमंडल द्वारा निर्धारित प्रक्रिया होती है उसी तरीके से इनका भी किया जाता है, प्रत्यक्ष होता है। और ब्लॉक में अप्रत्यक्ष होता है। क्यों, प्रधान तो यही जैसे बीडीसी होते हैं, बीडीसी इनको देते हैं ब्लॉक में जाके, तो अध, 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 अप्रत्यक्ष होता है। और जिला में भी अप्रत्यक्ष होता है। तो दोस्त इस तरीके से हम लोग इनका, इनको देख लिए हैं। और एक क्वेश्चन ने पूछा सबसे पहले जो है पंचायत का, पंचायत, पंचायत का चुनाव कहाँ हुआ था, तो मध्य प्रदेश में हुआ था। पंचायत का चुनाव की बात पूछता है तो मध्य प्रदेश में हुआ था। अगर इसकी सर्वप्रथम जो लागू कहाँ, किस ज़िले में जो है शुरू किया गया था, तो राजस्थान के नागौर ज़िले में। यहाँ दोनों पॉइंट याद रखना। इसके बाद दोस्त आते हैं जैसे स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद जो है यहाँ देख रहे हैं आप लोग जो है वर्तमान में जो है संयुक्त पंचायती राज जो है अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस के अंतर्गत अंतर्गत 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को पंचायतों की स्थापना की गई। कहाँ? उत्तर प्रदेश में। राज्य में पंचायती राज का वर्तमान स्वरूप संविधान के तिहत्तरवां संविधान संशोधन के बाद लागू किया गया। ठीक है दोस्त, ये देख लीजिए जो आर्टिकल आते हैं, महत्वपूर्ण आर्टिकल आते हैं, इन्हें हम देखते हैं, क्योंकि ये जो आने वाला आगामी लेखपाल के परीक्षा होगी वहाँ से, यहाँ से दो क्वेश्चन तक के मिनिमम दो क्वेश्चन तो पूछेगा ही पूछेगा। एक आर्टिकल से आ सकता है, एक जो है बेसिक चीज़ों से पूछ सकता है। तो आप लोग देख रहे हैं कि दो सौ तैंतालीस, दो सौ तैंतालीस ओ तक है। तो इसमें अब आर्टिकल को खंडों में कर करके हम लोग याद करेंगे। जैसे 243 में क्या है, पंचायत है, 243 ए में क्या है, ग्राम पंचायत की परिभाषा है। दोनों परिभाषा है, इनको दोनों को हम लोग साथ में करके याद रखते हैं। और इसके बाद ये तीनों को हम लोग एक साथ में याद रखते हैं। अ, मतलब दो सौ तैंतालीस बी में क्या है, गठन है, सी में क्या, सी से संरचना हो गया, डी से आरक्षण हो गया। आरक्षण जिस तरीके से अभी हमने बताया था वही आरक्षण होना चाहिए, इस तरीके से हो गया। उसके बाद हम लोग देखते हैं कार्यकाल कितने वर्ष का है इनका, तो कार्यकाल देख ले हैं, कार्यकाल कितने में, ई में कार्यकाल है, योग्यता हो गया, शक्तियाँ हो गया, हो गया। तो दोस्त इस तरीके से हम लोग इसे, इसको देख लेंगे। बाकी देख रहे हैं ओ में क्या है, चुनावी मामलों में न्यायालय में हस्तक्षेप पर रोक। ठीक है दोस्त, इस तरीके से इन्हें हम लोग एक दो बार रिवाइज कर लेंगे, रिवीजन कर लेंगे तो तैयार हो जाएगा। ठीक है दोस्त, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखना और इसके रिवीजन करना। अगर अच्छा लगा हो तो जो है लाइक करना। ठीक है, धन्यवाद।